नमस्कार प्रिय साथियों, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है आपके अपने चैनल EDUClasses में, जहां पे मैं स्मिता मिश्रा आप सभी को हिंदी साहित्य की क्लासेस देती हूं। आज मैं आप सभी लोगों के लिए, सभी हिंदी परीक्षाओं के लिए और सबसे पहले जो हमारा एग्ज़ाम लगा हुआ है UGC/NET JRF का, तो उसके लिए जैसे मैंने आप सभी को हिंदी कहानी, हिंदी निबंध की क्लास उपलब्ध कराई है ऑनलाइन माध्यम से, वैसे ही आज मैं आप सभी लोगों को हिंदी उपन्यास की क्लास देने जा रही हूँ। आशा करती हूँ आप सभी को ये क्लास पसंद आएगी। तो चलिए मित्रों, क्लास को स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले हम एपीजे अब्दुल कलाम, जो हमारे बीच हमारे सभी के गुरु हैं, गुरु किसको कहते हैं? जिससे हम कुछ सीखते हैं, और एपीजे अब्दुल कलाम तो हमारे लिए बहुत कुछ दे गए हैं साहित्य में और हर तरीके से। तो सीखने के लिए आप कहीं से भी सीख सकते हैं, लेकिन इनके विचार कुछ ऐसे उत्कृष्ट विचार हैं कि नदी में गिरने से कभी भी किसी की मौत नहीं होती है। नदी में गिरने से कभी भी किसी की मौत नहीं होती, मौत तो तब होती है जब उसे तैरना नहीं आता। ठीक उसी तरह, ठीक उसी तरह परिस्थितियां कभी हमारे लिए समस्या नहीं बनती, समस्या तो तब बनती है जब हमें परिस्थितियों से निपटना नहीं आता। और ये सही बात है मित्रों, कोई भी परिस्थिति हो। आप एक बात बताइए मुझे, अब मैं क्लास को स्टार्ट करूं उससे पहले, क्योंकि मोटिवेशन भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। काफ़ी लोग जो है क्या करते हैं, छोटी सी परेशानी में सब कुछ छोड़ देते हैं, कहते हैं हमारी लाइफ में ही ऐसा स्ट्रगल है। और जबकि ऐसा मुझे लगता है कोई व्यक्ति नहीं होगा जिसकी लाइफ में जो आगे बढ़ना चाहता है, जो कुछ करना चाहता है, उसकी लाइफ में, उसके जीवन में कुछ ना कुछ संघर्ष रहता है। और आपको पता होगा यदि संघर्ष है, यदि परिस्थितियाँ बुरी हैं, तो वो बुरी परिस्थितियाँ हमें लगता है इसीलिए हमारे लाइफ में आती हैं, हमारे जीवन में आती हैं कि हम आगे बढ़कर कुछ कर सकें, कुछ अच्छा कर सकें, कुछ बड़ा कर सकें और अपने समाज को दिखा सकें कि कितनी भी बड़ी, कितनी भी बुरी परिस्थितियाँ हों, हम उनसे जूझ कर, उनसे निपट कर आगे बढ़ सकते हैं, है ना। आपको पता होगा, यदि आपने चंद्रगुप्त नाटक देखा होगा कि चंद्रगुप्त के गुरु जो थे चाणक्य, वो उनको जटिल काम देते थे और इतना जटिल काम देते थे जो ऐसे साधारण व्यक्तियों के बस की बात नहीं थी, है ना। लेकिन वो क्यों देते थे वो जटिल परिस्थितियाँ? क्योंकि वो उसको मजबूत बनाना चाहते थे। वो उनको ऐसा बनाना चाहते थे कि किसी भी परिस्थिति में यह अप-
तो चलिए फ्रेंड, इस क्लास में मैंने आप सभी के लिए सौ प्रश्न लिए हैं जो सिर्फ और सिर्फ उपन्यास के हैं। जैसे निबंध के सौ प्रश्न कराए थे और कहानी के सौ प्रश्न कराए हैं, वैसे ही मैं हिंदी उपन्यास के सौ प्रश्न लेकर आई हूँ। और हाँ, ये क्लास आपके रिवीजन के लिए है, ना कि मूल्यांकन के लिए है। इसमें आप रिवीजन कर सकते हैं, ओके।
और साथ ही साथ क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा निवेदन आप सभी से करना चाहूँगी कि आप लोग जब क्लास देखते हैं तो हमारे प्रोत्साहन के लिए एक लाइक और फीडबैक ज़रूर दिया करिए, क्योंकि इससे हमें फीडबैक से मोटिवेशन मिलता है, प्रोत्साहन मिलता है कंटिन्यू वर्क करने से के लिए, है ना। और आपको पता ही है कि धीरे धीरे हमें दो साल का एक्सपीरियंस होने जा रहा है हमारा, और अभी बहुत कम लोग जुड़े हैं। आप लोग देख रहे होंगे कि पाँच हज़ार लोग होने जा रहे हैं हमारे चैनल पर, और दो साल के, दो साल में, है ना। कोई नहीं, हिंदी साहित्य हम पढ़ते हैं यहाँ पे सभी हिंदी परीक्षाओं के लिए, तो आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। तो चलिए, पहला प्रश्न जो है हमारा, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो हिंदी का प्रथम उपन्यास पढ़ने से पहले हम जानेंगे कि हिंदी उपन्यास जो है इसका विकास किस सदी से हुआ है, ये हम जानेंगे। तो वो आपका, क्योंकि ये प्रश्न मैंने इसलिए उठाया क्योंकि ये UGC/NET JRF में प्रश्न डायरेक्ट पूछा गया है, उन्नीसवीं सदी, ठीक है, डायरेक्ट आंसर उन्नीसवीं सदी हो जाएगा। यहाँ पे हिंदी का प्रथम उपन्यास जो है वो है परीक्षा गुरु। अगर किसी आलोचक का नाम दिया हो तब पूछा जाए तो उसके लिए हमें डिटेल से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। हिंदी का प्रथम उपन्यास जो है परीक्षा गुरु है, और श्यामा स्वप्न जो है ये भारतेंदु युग के जो रचनाकार थे जगमोहन सिंह, उनका है अठारह सौ अट्ठासी में प्रकाशित हुआ था। प्रश्न नंबर दो की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर दो देखिए आप लोग कि हिंदी का प्रथम उपन्यासकार इनमें से कौन सा है? तो हिंदी का प्रथम उपन्यासकार जो है, जो परीक्षा गुरु लिखा है अठारह सौ बयासी में, वो लाला श्रीनिवास दास ने लिखा है। और देवकी नंदन खत्री एक ऐसे रचनाकार हैं जो कैसे हैं, तिलस्मी, इन्होंने तिलस्मी प्रकार का जो लिखा है चंद्रकांता, शायद आप लोगों में से भी किसी ने पढ़ा हो। और चंद्रकांता एक ऐसा उपन्यास है जिसको जो लिखा गया था अन्य भाषा में, लेकिन उसको पढ़ने के लिए लोगों ने क्या किया, ये हिंदी में लिखा गया, अन्य भाषी लोग जो थे उन्होंने हिंदी को सीखा था, है ना। तो हिंदी का प्रथम उपन्यासकार इनमें से कौन सा है? तो लाला श्रीनिवास दास है। प्रश्न नंबर तीन आप देखेंगे कि श्यामा स्वप्न नामक उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो अभी हमने पढ़ा है जगमोहन सिंह के द्वारा। प्रश्न नंबर चार आप देखेंगे, अभी हम इस पर चर्चा ही कर चुके हैं, चंद्रकांता के उपन्यासकार कौन है? तो चंद्रकांता अठारह सौ अट्ठासी में लिखा गया था और एक तिलस्मी प्रकार का ये उपन्यास है। देवकी नंदन खत्री जो है, इन्होंने तिलस्मी प्रकार के उपन्यासों का जो है, इन्होंने ही इसकी स्थापना की थी, ठीक है, इन्होंने ही लिखना प्रारंभ किया था तिलस्मी प्रकार के। मतलब जैसे आप तिलस्म जैसी चीज़ें आप शक्तिमान आपने देखा होगा, है ना, उसमें तिलस्म जैसी चीज़ें आपने सुनी होंगी, वैसा ही कुछ। प्रश्न नंबर पाँच, गोवध की समस्या है तो राधा कृष्ण ने, कृष्णदास ने कौन सा उपन्यास लिखा है? तो आप देखेंगे यहाँ पे वो है निसाह हिंदू। अब आपसे ये कहा जाएगा कि गोवध की समस्या किस रचनाकार ने उठाया ऐसी चर्चा की है और किस रचना में? तो निसाह हिंदू जो 1890 में लिखा गया, राधा कृष्ण दास जो रचनाकार हैं, कौन से युग के हैं? भारतेंदु युग के हैं। निसाह हिंदू इन्होंने गोवध की समस्या पर लिखा है। प्रश्न नंबर छः आप देखेंगे, जासूसी उपन्यासों के लिखने की शुरुआत कहाँ से हुई थी? जासूसी, अभी हमने तिलस्मी के बारे में पढ़ा था जो देवकी नंदन खत्री हैं। और जासूसी अगर बात करें कि जासूस लोग होते हैं, जो सीआईडी आपने देखा होगा, जासूसी लोग ही होते हैं, तो इस तरीके का गोपाल राम गहमरी जो हैं उन्होंने लिखा है। प्रश्न नंबर सात आप देखेंगे कि जासूसी पर जासूसी उपन्यास किसका है? तो गहमरी जी का ही होगा क्योंकि जासूसी से संबंधित है। प्रश्न नंबर आठ देखेंगे आप लोग कि जिंदे की लाश किसका उपन्यास है? तो ये किशोरीलाल गोस्वामी का है। प्रश्न नंबर नौ आप देखेंगे यहाँ पे कि ठेठ हिंदी का ठाठ 1907 में लिखा गया था। अधखिला फूल किसके उपन्यास हैं? ठेठ हिंदी का ठाठ और अधखिला फूल किसके उपन्यास हैं? तो ये द्विवेदी युग के रचनाकार हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय। जन्म कब हुआ था? अठारह सौ पैंसठ में। प्रिय प्रवास इन्होंने लिखा है। प्रश्न नंबर दस, आप सेवा सदन उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो सेवा सदन 1918 में लिखा गया और अधिकतर लोग अब यहाँ पे उपन्यास के जो प्रेमचंद के उपन्यास है उनमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न रहता है। कुछ लोगों के सामने कहो कि सेवा सदन प्रथम है तो कुछ लोग तो जब हम इसको पढ़ते हैं, कई जगह पे पढ़ते हैं तो 1918 आता है और सेवा सदन ही पहला माना जाता है और ये कई परीक्षाओं में भी पूछा जा चुका है। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग होता है सवाल, है ना। तो सेवा सदन उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया, मतलब प्रश्न के अकॉर्डिंग ही आंसर देना पड़ता है हमें। सेवा सदन उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये मुंशी प्रेमचंद के द्वारा 1918 में प्रकाशित हुआ था। उसके बाद में सुमेलित करना है तो सुमेलित करने में आप देखेंगे बहुत आसान सा है। प्रश्न नंबर ग्यारह कि गोदान जो है छत्तीस में लिखा गया है मुंशी प्रेमचंद द्वारा। सरकटी लाश गोपाल गहमरी का है। अप्सरा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है। बिगड़े का सुधार लज्जाराम मेहता का है। ठीक है, तो आप नोट कर सकते हैं यहाँ पे। फिर आगे फिर से आपका जो है मैच करने के लिए ही आया, तो ये यहाँ पे जो लोग असिस्टेंट प्रोफेसर की या फिर टीजीटी पीजीटी की परीक्षा देने जा रहे हैं या फिर जो लोग नेट जेआरएफ की कर रहे हैं तो मैच करने के लिए क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। काजल की कोठरी देवकी नंदन खत्री का है, जासूस की भूल गोपाल राम गहरी गहमरी का है, अधखिला फूल अयोध्या सिंह उपाध्याय का है और मंगलसूत्र अधूरा है मुंशी प्रेमचंद जी का। चलिए, गोदान कब प्रकाशित हुआ था? तो यहाँ पे 1935 लिखा है, जबकि सभी जानते हैं कि गोदान 1936 में, और एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि गोदान 1936 में 36 अध्यायों में लिखा गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर चौदह, दिल्ली का दलाल किसका उपन्यास है? तो ये पांडे बेचन शर्मा उग्र जो है इनका है। और ये प्रकाशित कब हुआ था? तो ये 1927 में प्रकाशित हुआ था। उसके बाद में विदा है, विदाई है, विवाद है, विवाह है, ऐसे जो उपन्यास लिखे हैं उनमें बी पहले आएगा। इस तरीके से आप ध्यान रखिएगा, मतलब ऑप्शन में दिया हो यदि तो प्रताप नारायण श्रीवास्तव होंगे, ठीक है, करेक्ट आंसर। सोलह नंबर प्रश्न आप देखेंगे, मुंशी प्रेमचंद जी ने अपने किस उपन्यास में दहेज प्रथा व अनमेल विवाह को चित्रित किया था? मित्रों ये वही किताब है, ये वही पुस्तक है, ये एक गाइड है, बहुत ही मोटी है और इस, इसको कितनी मोटी बताएँ, यदि आपने डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास को पढ़ा होगा तो डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास से ये दुगनी मोटी है, ठीक है, ये समझ लीजिएगा। तो ये गाइड थी जिसका मैंने रिवीजन जब किया था तो उसमें उस समय ये मैंने प्रकाशन वर्ष लिखे थे। आप लोग जब पूछते हैं कि मैम आपको ये कैसे प्रकाशन वर्ष याद रहते हैं, तो मैंने इसी तरीके से इनको याद किया है कि जहाँ भी मुझे सेवा सदन मिला मैंने तुरंत लिखा कि ये 1918 में है। जहाँ भी मुझे गबन मिला तो मैंने तुरंत लिखा, निर्मला जहाँ भी दिखा तो मैंने उसका तुरंत लिखा। तो इस तरीके से मुझे जो है प्रकाशन वर्ष याद हो गया। तो ये जो है मुंशी प्रेमचंद जी ने अपने किस उपन्यास में दहेज प्रथा व अनमेल विवाह को चित्रित किया है, तो वो है इनका निर्मला। प्रश्न नंबर सत्रह आप देखेंगे, कृषक की त्रासदी से संबंधित प्रेमचंद जी का कौन सा उपन्यास है? तो वो है आपका गोदान 1936, रंगभूमि 1925, गबन 1931, कर्मभूमि 1932। चलिए आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपन्यास मुंशी प्रेमचंद जी का के द्वारा लिखा हुआ है? तो यहाँ पे देखिए निरुपमा और प्रभावती निराला के हैं दोनों, 36 में प्रकाशित हुए थे। कायाकल्प जो है ये 26 में प्रकाशित हुआ, मुंशी प्रेमचंद जी का है। प्रश्न नंबर 19 आप देखेंगे, मुंशी प्रेमचंद जी का कौन सा उपन्यास पुनर्जन्म से संबंधित है? तो ये कायाकल्प ही है, 1926 में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। फिर 20 नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि कंकाल, कंकाल जो है उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था। कंकाल किसके द्वारा लिखा गया? तो कंकाल जो है ये जयशंकर प्रसाद के द्वारा कंकाल है, तितली है, है ना। 21 नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि जयशंकर प्रसाद जी का कौन सा उपन्यास उनकी अकाल मृत्यु के कारण पूरा नहीं हो पाया था? तो अधूरा रहा था इरावती, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 22 आप देखेंगे तो 22 नंबर प्रश्न में आपका क्या दिया गया है, माँ उपन्यास के लेखक कौन है? तो माँ जो है विशंबर दास कौशिक ने लिखा है। उसके बाद में 23 नंबर प्रश्न आपका है कि कुल्ली भाट जो उन्नीस सौ उनतालीस में प्रकाशित हुआ था किसका है? तो ये निराला जी का है। उसके बाद में बेकसी का मज़ार मैंने आपको बताया था कि बात जरूर आएगा उसमें, तो बेकसी का मज़ार जो उन्नीस सौ सत्तावन में उपन्यास जो लिखा गया था वो प्रताप नारायण श्रीवास्तव का था। 25 नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मनोविश्लेषक उपन्यासकार नहीं है? तो मनोविश्लेषणवादी अज्ञेय हैं, जैनेन्द्र हैं, इलाचंद जोशी हैं और देवराज जी हैं, लेकिन मुंशी प्रेमचंद जी नहीं हैं, प्रगतिवादी हैं। 26 नंबर प्रश्न है परख, परख जो उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था किसका था? जैनेन्द्र का था।
फिर आता है जहाज़ का पंछी उपन्यास किसके, किसने लिखा है? तो 1955 में इलाचंद जोशी ने लिखा है जहाज़ का पंछी। नेक्स्ट प्रश्न हमारा जो है नदी के द्वीप, आप देखते होंगे मैंने भी कई सारे यूट्यूबर देखे हैं, बहुत सारे टीचर ही मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर लोग पढ़ा रहे हैं, इन्हीं प्रश्नों को वो टाइपिंग करके पढ़ाते हैं और काफ़ी लोग देखते हैं और सराहते हैं, कहते हैं हाँ आप बहुत ही आसान, बहुत ही अच्छे प्रश्न आपने कराए हैं। लेकिन मुझे उम्मीद, मुझे कमेंट का इंतज़ार रहता है कि आप लोग लिखें कि हाँ मैम आपने बहुत अच्छा बताया है। और इस टाइप का कभी मुझे मतलब मिलते तो हैं, लेकिन अधिक से अधिक लोग लिखें, अधिक से अधिक लोग देखें तो ज़्यादा अच्छा लगता है, है ना? क्योंकि कोई मेहनत करता है तो वो परिणाम भी अच्छा चाहता है, है ना? लेकिन मैं फिर भी लगी हुई हूँ और आप लोगों के लिए निरंतर मेहनत कर रही हूँ, है ना? वैसे ये नहीं है पेड कोर्स में जो लोग जुड़े हैं पूरे विश्वास के साथ जुड़े हैं, बहुत मेहनत, मतलब जो मेरी मेहनत है उसको सराहते भी हैं और कहते हैं कि मैम आप वाकई में हमारे लिए मेहनत कर रही हैं। और वाकई में मैं मेहनत इस तरीके से कर रही हूँ कि मैं ये नहीं मानती हूँ कि आपने मेरा पेड कोर्स ज्वाइन किया, इतनी फ़ीस दी है, मैं इतना ही मेहनत करूँ। मेरा उद्देश्य है कि मैं आपको क्या बता दूँ जो आपकी परीक्षा में आ जाए, मेरा उद्देश्य ये रहता है। इसलिए मैं आप सभी को नोट्स, प्रैक्टिस सेट और जो अभी दे रही हूँ, पिक दे रही हूँ अलग से, और क्विज़ कराती हूँ, ये सभी आपकी सफलता के लिए। और खुशी खुशी की बात यह है कि आप सभी को फर्स्ट पेपर भी हमारे द्वारा पढ़ाया जा रहा है, और वो भी क्विज़ के माध्यम से भी और जो है क्लास के माध्यम से भी, है ना। तो ये चीज़ें हैं। और जो लोग पेड कोर्स के हमारे साथ यहाँ पे क्लास को देख रहे होंगे तो मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूँगी कि अब जो समय है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कुछ अलग पढ़ने की कोशिश मत करिए। ये मत सोचिए कि लाइए और स्मिता मैम तो पढ़ा ही रही हैं, दूसरा चैनल भी हम फॉलो कर लें, वहाँ से कुछ हमें नया मिल जाए, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती, बहुत बड़ी भूल रहेगी। आप जिसको देख रहे हैं, कहा नहीं जाता है, यदि आप एक पर विश्वास करेंगे, एक को छोड़ के, एक को छोड़ के आप हज़ारों को देख मतलब पकड़ना चाहते हैं, है ना, तो हज़ारों को पकड़ेंगे तो सभी छूट जाएंगे, है ना। ये चीज़ है, मतलब एक पर विश्वास करिए। मैं ये नहीं कहती आपको अच्छा लगता है, पढ़ा रहा है, अच्छा है, देखिए, लेकिन ये बात उसी तरीके से हो गई कि एक किताब को ना पढ़कर आप दस किताबें पढ़ रहे हो, और ये अगर आप एक किताब जो परफेक्ट है उसको छोड़कर दस किताबें पढ़ रहे हो तो आप जीवन में कभी भी सक्सेस नहीं हो पाओगे कंपटीशन में। अब यहाँ पे इस तथ्य को मैं खुद ही काट रही हूँ, क्योंकि ये आपके जो बड़े-बड़े आईएएस के जो तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं, जो अभ्यर्थी हैं, वो भी इस बात को मानते हैं कि आप हिस्ट्री की एक बुक जो परफेक्ट है, जैसे स्पेक्ट्रम है या जो उसमें अगर पूरा दिया गया है तो उसको आप पढ़ें, ना कि इतिहास की चार और बुक ला कर रखें, क्योंकि आप उनको पढ़ नहीं पाएंगे। फिर आपको, आप थोड़ा-थोड़ा उसमें पढ़ेंगे, थोड़ा उसमें पढ़ेंगे, कुछ और के चक्कर में, और एक को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। ये हमारी सबसे बड़ी गलती रहती है ना, कि आपको हिंदी साहित्य का एक जगह पूरा सिलेबस दिया, दिया जा रहा है तो आप उसको रिवीजन करिए, उसको पढ़िए, उसको बार-बार रिवीजन करिए, है ना। जैसे अब आप देखिए, जैसे मैंने हिंदी निबंध का एक क्लास दिया सौ प्रश्न, अब सौ प्रश्न में आप देख सकते हो कि सौ प्रश्न जब ये ऑप्शन जो हैं ये सौ प्रश्न के आपके चार सौ प्रश्न बना सकते हैं। तो आपको अगर तैयारी करनी है तो उन सौ प्रश्नों से आप हज़ारों प्रश्नों की तैयारी कर सकते हैं। ये चीज़ है, है ना।
फिलहाल चलिए बात करते हैं अट्ठाईस नंबर प्रश्न जो है नदी के द्वीप के उपन्यासकार, तो वो हैं उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यावन में प्रकाशित हुआ था, अज्ञेय का है। नदी के द्वीप जो है अज्ञेय का उपन्यास है। उनतीस नंबर प्रश्न आपका देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक साम्यवादी उपन्यासकार नहीं है? तो वो अज्ञेय हैं, जो साम्यवादी नहीं है, इस्पाल हैं, रांगेय राघव हैं, भैरव प्रसाद गुप्त हैं। आप इसको इग्नोर करेंगे और परीक्षा में आ गया तो आप पश्चाताप करेंगे, है ना, यही चीज़ रहती है। जब भी कोई अभ्यर्थी तीन और चार नंबर से रह जाता है या एक नंबर से रह जाता है तो वो बस इसी कारण से रह जाता है, क्योंकि या तो वो जल्दबाजी में प्रश्न को का उत्तर देता है या फिर आपने कहीं ना कहीं रिवीजन नहीं किया होता है। तीस नंबर पार्टी कॉमरेड के लेखक कौन है? तो वो हैं यशपाल, 1946 में इनका ये प्रकाशित हुआ था। इकतीस नंबर देशद्रोही के, के लेखक कौन है? तो देशद्रोही जो है यशपाल का ही है, उन्नीस सौ इकतालीस में प्रकाशित हुआ था। बत्तीस नंबर प्रश्न हमारा है झूठा सच। झूठा सच जो है उपन्यास है, दो भागों में लिखा गया था, उन्नीस सौ उन्नीस सौ अट्ठावन और साठ में। किसका है? यशपाल का है। देश विभाजन पर है, भारत पाक विभाजन पर लिखा गया है, उस समय की क्या परिस्थिति रही थी। तैंतीस नंबर देश विभाजन की त्रासदी पर यशपाल जी ने कौन सा उपन्यास लिखा था? तो झूठा सच था। दिव्या 1945 में प्रकाशित हुआ है, दादा कॉमरेड 1941 में प्रकाशित हुआ है, अमिता 1945 में प्रकाशित हुआ है। चौंतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, अमृत और विष किस उपन्यास का उपन्यासकार का उपन्यास है? तो सबसे पहले महाकाल लिखा था इन्होंने। तो अमृत और विष जो है उन्नीस सौ छियासठ में अमृतलाल नागर, जिन्होंने मानस का हंस लिखा है, खंजनयन लिखा है, पीढ़ियाँ लिखा है अमृत अमृतलाल नागर ने। पैंतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, चित्रलेखा के उपन्यासकार कौन है? तो वो हैं भगवती चरण वर्मा, 1934 में चित्रलेखा, 1934 चित्रलेखा। देखिए कितना अच्छा बन रहा है, चा उस, उसमें भी आ रहा है, चा उसमें भी आ रहा है। और भक्ति, भक्ति चरण, भगवती चरण मतलब भगवती का चित्र जो है कब बना? 1934 में बना। छत्तीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, निम्न में से किस उपन्यास में पुण्य और पाप की समस्या को चित्रित किया गया है? तो वो चित्रलेखा ही है, जिसमें पाप और पुण्य को चित्रित किया गया है। 1934 में प्रकाशित हुआ था। महाकाल उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रकाशित हुआ था, ध्यान रखिएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न, हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है बाणभट्ट की आत्मकथा 1946 में प्रकाशित हुआ था, हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है। अड़तीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, मुर्दों का टीला उपन्यासकार कौन है? तो रांगेय राघव हैं और 1948 में ये मुर्दों का टीला आया था, कब? 1948 में। रांगेय राघव का है, नट जीवन पर लिखा गया है, ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है। मैला आंचल आंचलिक उपन्यासकार फणीश्वरनाथ रेणु जो मैरीगंज गांव से संबंधित है, बिहार से संबंधित है और जिनकी रचना है तीसरी कसम, उन्हीं का है मैला आंचल। और मैला आंचल जो है इनका प्रथम उपन्यास है, आंचलिक उपन्यास है, उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित हुआ था। चालीस नंबर देखिए आपका जो प्रश्न दिया गया है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है और 1973 में प्रकाशित हुआ था, कब? 1973 में, ठीक है। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न जो तलाक से संबंधित और बाल मनोविज्ञान पर आधारित भी है। स्त्री मतलब स्त्री का स्त्री के जीवन पर भी लिखा गया है, स्त्री विमर्श भी आ सकता है इसमें, है ना, क्योंकि स्त्री के जीवन पर लिखा गया है। आपका बंटी के लेखक कौन है? तो मन्नू भंडारी है, उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित हुआ था, ध्यान रखिएगा। और आपका बंटी, इसमें जो है तलाक से संबंधित बात की गई है और बाल मनोविज्ञान मतलब जो बच्चा है उसका, उसके क्या मन, मन में चल रहा है, क्या क्या बातें चल रही हैं। बयालीस नंबर एक चिथड़ा सुख के उपन्यास कौन कौन है? तो निर्मल वर्मा जो है एक चिथड़ा सुख के लिए विचलित हैं। फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न आप देखेंगे, मनोहर जोशी कृत निम्नलिखित में से कौन सा एक उपन्यास है? जो तो यहाँ पे आपका देखिए यहाँ पे कुरकुर स्वाहा जो है उन्नीस सौ अट्ठानवे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चवालीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, सूरज का सातवां घोड़ा के लेखक कौन है? तो धर्मवीर भारती हैं, जिन्होंने सूरज का सातवां घोड़ा लिखा है। आगे नेक्स्ट हमारा फोर्टी सिक्स प्रश्न जो है, यहाँ यहाँ पे आप देखेंगे इनका प्रकाशन वर्ष भी लिखा है। प्रेमाश्रय उन्नीस सौ इक्कीस, इक्कीस, आपसरा उन्नीस सौ इकतीस और त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस, तितली उन्नीस सौ चौंतीस। तितली जयशंकर प्रसाद का है, त्यागपत्र जैनेन्द्र का है, अप्सरा निराला का है, प्रेमाश्रम प्रेमाश्रय मुंशी प्रेमचंद। गौ से प्रेम करो, बताया था मैंने, ये जो अनुवाद किया गया है। उसके बाद में फिर से आपका मैच करने के लिए है तो परीक्षा गुरु श्रीनिवास का है, गबन प्रेमचंद का है, परख जैनेन्द्र का है, आदर्श दंपति लज्जाराम शर्मा का है। कब प्रकाशित हुआ? अठारह सौ बयासी में परीक्षा गुरु, 1931 में गबन, उन्नीस सौ उनतीस में परख, 1914 में आदर्श दंपति। ये क्रम से लगाने के लिए भी आपके प्रश्न आ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो प्रश्न है वो भी आपका क्या करना है, मैच करना है। महाभोज मन्नू भंडारी का है, नाइनटीन सिक्सटी नाइन नहीं है, नाइनटीन सेवेंटी नाइन है। और अंध अंधेरे बंद कमरे मोहन राकेश का है, राग दरबारी उन्नीस सौ अड़सठ में श्रीलाल शुक्ल का है, वेदी निर्मल वर्मा का है। नोट कर सकते हैं आप लोग। 48 नंबर जो आपका प्रश्न है वो है कि उखड़े हुए लोग के उपन्यासकार कौन है? तो उखड़े हुए लोग जो है प्रभाकर माचवे का उपन्यास है। फिर से हमें मैच करना है तो यहाँ पे आप देखेंगे मैंने आपके सामने प्रकाशन वर्ष भी लिख कर रखा है, आपको हमारी क्लासेस में प्रकाशन वर्ष जो है मिला मिलता ही है, है ना। दादा कॉमरेड यशपाल का है 1941 में, चारु चंद्रलेख 1946 में हजारी प्रसाद द्विवेदी का है और महाभोज मन्नू भंडारी का है 1979, सुनीता उन्नीस सौ चौंतीस है जैनेन्द्र का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, हाँ, पचास नंबर प्रश्न आज का, झांसी की रानी के उपन्यासकार कौन है? तो 1946 में झांसी की रानी वृंदावन लाल वर्मा जो ऐतिहासिक निबंधकार कहे जाते हैं, इन्होंने लिखा है। इक्यावन नंबर प्रश्न हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोगों को रोकना चाहूँगी और आपसे बोलना चाहूँगी, यदि आप हिंदी साहित्य के विद्यार्थी हैं और आप किसी भी परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इस टाइप से पीडीएफ और नोट्स और जो है देखिए इस टाइप से जो छोटी छोटी पिक होती हैं जिनमें आप तुरंत पढ़कर जो है अपना रिवीजन कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं। इस तरीके से लोग अपना टेस्ट देते हैं जो लोग जुड़े हुए हैं। और इस टाइप से छोटे छोटे प्रश्नों को जो आपकी छोटा सा आप एग्जाम्पल पढ़ते हैं तो वो आपके माइंड में सेट हो जाता है। इस टाइप से पीडीएफ वगैरह, ये नोट्स वगैरह आपको मिलेंगे, वन लाइनर हैं। तो अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं हिंदी साहित्य से, और ये हमारे टेस्ट पेपर हैं, प्रैक्टिस सेट हैं जो आपको उपलब्ध कराए जाते हैं, ठीक है, इकतीस प्रैक्टिस सेट। काफ़ी लोग जुड़े हैं, आप भी अगर जुड़ना चाहते हैं, न्यू बैच हमारा एक स्टार्ट होगा UGC/NET JRF के लिए, काफ़ी लोग एडमिशन ले चुके हैं, तो उनके लिए एक तारीख से जो है हमारा नया बैच स्टार्ट होगा। यदि आप एक साथ जुड़कर तैयारी, क्योंकि बाद में जो लोग आते हैं फिर उनको रिसेंड करना पड़ता है, एक साथ जुड़कर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप जो है जो है तैयारी कर सकते हैं ना। और यदि जुड़ना चाहें, फर्स्ट पेपर भी आपको पढ़ाया जाएगा यहाँ पे और सेकेंड पेपर भी, ओके। यदि जुड़ना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे नंबर दिया होगा उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं, और नहीं तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ nine zero seven six six five seven five zero eight. बहुत ही कम फीस में और बहुत ही मेहनत की जाती है आप सभी के लिए, मतलब निश्चित तैयारी होनी चाहिए और निश्चित सफलता होनी चाहिए, मतलब परफेक्ट तैयारी और निश्चित सफलता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये है, आपको दिखा दिया यहाँ पे। चलिए हम नेक्स्ट हमारा जो प्रश्न है वो है बावन नंबर, यहाँ पे आप देखेंगे, ये मैं सारा कुछ जो है पढ़ा चुकी हूँ पहले भी, ठीक है। प्रेमचंद जी की कौन सी कृति प्रतिबंध प्रतिबंधित रही थी? तो वो थी सोजे वतन, जो इनकी रचना थी 1907 में प्रकाशित हुई थी, वो अंग्रेजों के द्वारा जब्त कर ली गई थी, प्रतिबंधित कर दी गई थी, ठीक है। निर्मला 1927 में प्रकाशित हुई थी, इनकी रचना उपन्यास है रंगभूमि 1925 में। मित्रों मरजानी उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित हुआ था और ये कृष्णा सोबती का है, मित्रों मरजानी। चौवन नंबर आप देखेंगे उपन्यास है, यहाँ पे आप लखनऊ मेरा लखनऊ देखकर ये मत सोचिएगा कि ये यात्रा साहित्य हो सकता है या संस्मरण हो सकता है, ये उपन्यास है मनोहर श्याम जोशी का, लखनऊ मेरा लखनऊ। यहाँ पे क्रम लगाना है और ये अक्सर आपके UGC/NET JRF में लगभग 10 प्रश्न ऐसे आएंगे, जो 10 से 15 प्रश्न ऐसे आएंगे जो क्रम से लगाने होंगे आपको, ठीक है। जिसमें कौन-कौन से प्रश्न आ सकते हैं, एक तो आपका उपन्यास होगा, कहानी होगा, नाटक होगा, आलोचना होगी, यात्रा वृत्त हो सकता है और आपके कोई रचनाकार का क्रम हो सकता है, छायावादी रचनाकार का हो सकता है, या जो युग है उनका हो सकता है, जैसे आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, या आपका भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, या फिर कविताओं का हो सकता है, अकविता, नई कविता का हो सकता है, ठीक है। इस टाइप से आपका प्रश्न क्रमागत का बनेगा, ठीक है। तो आपको सभी देखिए क्रमागत के लिए आपको सभी कहानियाँ देख लेनी है, सभी उपन्यास देख लेने हैं, नाटक देख लेने हैं और प्रथम वाला तो ज़रूर देख लेना है, ठीक है। प्रथम वाले जो हैं उनको तो ज़रूर देख लीजिए कि प्रथम कौन से हैं, तो आपको थोड़ा सा आसानी हो जाती है।
चलिए प्रेमचंद जी के उपन्यास को रचना काल के इस क्रम में लगाना है। तो सेवा सदन देखिए यहाँ पे दिया है, लेकिन गोदान सबसे बाद में आएगा, निर्मला यहाँ पे दिया है, इसलिए ये गलत हो जाएगा, इसलिए बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। सेवा सदन 1918, रंगभूमि, फिर निर्मला, फिर गोदान 1936 में। कितनी आसानी से आप अपना आंसर दे सकते हैं। फिर आपका जो प्रश्न पूछा गया है, गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती का है, मैला आंचल फणीश्वरनाथ रेणु का, मुझे चाँद चाहिए, ये सुरेंद्र वर्मा का है जो अभी चर्चा में रहे हैं, अपने अपने अजनबी, ये जो है मनोविश्लेषणवादी है, 1961 में प्रकाशित हुआ था, अज्ञेय का है। चलिए दिव्या जो है 1945 में प्रकाशित हुआ था, यशपाल का उपन्यास है। सत्तावन नंबर प्रश्न। अट्ठावन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, अट्ठावन नंबर प्रश्न में प्रेमचंद के किस उपन्यास में हरिजन समस्या का चित्रण किया है? तो ये आपका जो हरिजन समस्या, तो आप इसको कहाँ पे ले जा सकते हैं? ये जो आपका अंबेडकर वाला जो दर्शन दिया गया है उसमें ले जा सकते हैं इसको। प्रेमचंद के किस उपन्यास में हरिजन समस्या का चित्रण किया गया है? तो वो है आपका कर्म भूमि जो 1927 में प्रकाशित हुआ था, रंगभूमि 1925 में, सेवा सदन 1918 में, गोदान 1936 में। तो ये मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ क्योंकि ये प्रकाशन वर्ष याद करना काफ़ी लोगों के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है और पेड कोर्स में भी हमारे जो है आपको प्रकाशन वर्ष जो है अलग से नोट करके दिए हैं मैंने, उपन्यास का, कहानी का, नाटक का, सभी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं जो एग्जाम में आ सकते हैं। चंद हसीनों के खतूत 1924 में प्रकाशित हुआ था उपन्यास, ये था पांडे बेचन शर्मा उग्र का। साठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास अज्ञेय का नहीं है? तो अपने अपने अजनबी भी है, शेखर एक जीवनी भी है, नदी के द्वीप भी है। शेखर एक जीवनी आपके सिलेबस में लगा हुआ है, ये दो भागों में, उत्कर्ष और उत्थान और पतन, ठीक है, इस नाम से शेखर एक जीवनी का प्रकाशन हुआ है। सुहाग के नुपुर इनका नहीं है। सुहाग के नुपुर किसका है, क्या आप लोग बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में? तो ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हम इन पर अभी चर्चा करके आए हैं, ठीक है। इकसठ नंबर प्रश्न हमारा जो मित्रों है वो है हजार चौरासी की माँ। हजार चौरासी की माँ नामक उपन्यास के लेखक महाश्वेता देवी का नाम आपने सुना होगा, इन्हीं का ये उपन्यास है। सिक्सटी टू नंबर प्रश्न आप देखेंगे, अनदेखी अनजान पुल नामक उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो वो हैं आपके राजेंद्र यादव, जिन्होंने लिखा है, क्या लिखा है? जहाँ लक्ष्मी कैद है, कहानी लिखी है। दीक्षा उपन्यास किस लेखक का है? तो दीक्षा जो है नरेंद्र कोहली ने लिखा है, 1975 में प्रकाशित हुआ था। सिक्सटी फोर नंबर जो प्रश्न है, बंद दरवाजे उपन्यास किस लेखक के द्वारा लिखा गया है? सुमंगल सुमंगल प्रकाश जी हैं। सिक्सटी फाइव नंबर प्रश्न आपका है, ये दीक्षा उपन्यास का कथानक किस पर आधारित है? दीक्षा उपन्यास जो लिखा गया है वो राम कथा पर आधारित है, ध्यान रखिएगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछ दिया गया। डूबते मस्तूल, डूबते मस्तूल उन्नीस सौ चौवन में जब मैला आंचल प्रकाशित हुआ था तभी डूबते मस्तूल नरेश मेहता का, जिन्होंने लिखा है समय देवता, समय देवता काव्य लिखा है, याद रखना, ठीक है। नरेश मेहता ने समय देवता लिखा है। साहित्य देवता माखनलाल चतुर्वेदी ने लिखा है, याद रखिएगा। चलिए सिक्सटी सेवन नंबर आप देखेंगे प्रश्न, मित्रों मरजानी उन्नीस सौ सड़सठ में कृष्णा सोबती का है, महाभोज मन्नू भंडारी का है, रुकोगी नहीं राधिका उषा प्रियंवदा का है, विपात्र मुक्तिबोध का है, ना कि मृदुला गर्ग का है। ध्यान रखिएगा, विपात्र मुक्तिबोध का उपन्यास है। मित्रों, यदि आपको हमारी क्लास पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। आज मुझे देखना है कि आप लोग कितना सपोर्ट करते हैं, कितना चाहते हो आप लोग मुझे, है ना, क्योंकि मैं तो आप लोगों को जितना मानती हूँ कि मैं कुछ भी काम छोड़कर अपना जो है आप लोगों के लिए क्लास लाती हूँ। सिक्सटी पढ़ाती तो पेड कोर्स मेरा चल ही रहा है, मैं वहाँ पे, लेकिन मैं फ्री क्लासेस दे रही हूँ यहाँ पे, है ना। सिक्सटी एट झूठा सच का प्रकाशन वर्ष है तो उन्नीस सौ सत्तावन नहीं है, उन्नीस सौ अट्ठावन है, और अट्ठावन ही नहीं है, दो भागों में लिखा गया है, तो अट्ठावन, उन्नीस सौ अट्ठावन और साठ है, ठीक है, सॉरी हाँ साठ है। चलिए सिक्सटी नाइन नंबर जिप्सी उपन्यास के लेखक इनमें से कौन है? तो जिप्सी जो है उन्नीस सौ बावन में इलाचंद जोशी का लिखा गया है, याद रखिएगा। और ये मनोविश्लेषणवादी हैं, तो जब मनोविश्लेषणवादी रचनाकार है तो उसका उपन्यास भी, उसकी रचना भी मनोविश्लेषणवादी होगी। चलिए सत्तर नंबर प्रश्न, प्रेमचंद जी का कौन सा उपन्यास पूर्ण नहीं है? तो मंगलसूत्र है। हाँ मुझे याद आ गया, मैंने एक कहा जो क्लास बनाई थी उनमें, उसमें मैंने शायद बता दिया था, टिक लगा हुआ था उसमें पहले से ही, तो हो सकता है वो मैंने ही जब शुरुआत में पढ़ा हो तो मैंने ही टिक लगाया हो, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगी। जो मानसरोवर इनकी कहानी संग्रह है वो आठ भागों में है, ना कि छः भागों में है, ठीक है। तो शायद मैंने गलत बोल दिया हो, उसके लिए माफ़ी चाहूँगी। आठ भाग हैं उसके मानसरोवर के, ठीक है। प्रेमचंद की जो जो कहानी संग्रह है उसमें कहानियाँ इनकी संकलित हैं। सेवेंटी वन नंबर प्रश्न देखेंगे आप लोग, बरगद की छाया उपन्यास के लेखक हैं तो डॉक्टर सत्यप्रकाश सिंगर। लेकिन आप लोग तो गलत का भी नहीं बताते हो, ये बात गलत है, है ना। सभी लोग ऐसे थोड़े होंगे जो मतलब आप हमें व्हाट्सएप पे बता दिया करिए, है ना। सेवेंटी टू ऐसा होता क्लास बनाते हैं तो बाई चांस हर किसी से, मैंने एक दिन देखा एक बहुत ही सीनियर, बहुत ही सीनियर टीचर पढ़ा रहे थे और बहुत ही आसान सा प्रश्न वो बार बार बता रहे थे, लेकिन टिक वो गलत लगा रहे थे। वो आप समझ सकते हो, वो बोल कुछ और रहे थे, टिक किसी पर और पर लगा रहे थे। तो ऐसा हर किसी के साथ हो सकता है क्योंकि इंसान है हम सभी, है ना, गलती किसी से भी हो सकती है। सेवेंटी टू प्रेमचंद जी किस प्रकार के उपन्यासकार हैं? तो आदर्श पहले, यथार्थ बाद में। सेवेंटी थ्री नंबर प्रश्न आप देखेंगे, जुगलबंदी के लेखक कौन हैं? तो जुगलबंदी इनका जो है गिरिराज किशोर जी हैं, इनके लोग हैं, ठीक है, लोग बहुत ही फेमस हैं, जुगलबंदी है और भी कई उपन्यास हैं, पंद्रह उपन्यास इन्होंने ऐसे लिखे हैं जो इनके बहुत ही फेमस हुए हैं। चलिए सेवेंटी फोर निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास आंचलिक है? तो मैला आंचल है जो उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित हुआ था।
सेवेंटी फाइव, शेखर एक जीवनी किसके जीवन को उद्घाटित करने वाली है? तो वो है शेखर एक जीवनी अज्ञेय की है, उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुई थी। सेवेंटी सिक्स नंबर आप देखेंगे, यहाँ पे पूछा गया असत्य कथन है, असत्य कथन का चयन करिए। तो विकास क्रम की दृष्टि से हिंदी उपन्यास को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। मुंशी प्रेमचंद के उपन्यास सामाजिक हैं, चंद्रकांता देवी की नंदन खत्री का प्रसिद्ध उपन्यास है, सही उपन्यास पद्य की एक विधा है, पद्य की विधा तो नहीं है, गद्य की विधा है, तो ये तो साफ साफ आ रहा है, आपका डी ऑप्शन गलत हो जाएगा। सेवेंटी सेवन असत्य को चयन, असत्य का चयन करना है। सरकटी लाश मुंशी प्रेमचंद का कहाँ है भाई? सरकटी लाश। जिंदे की लाश गोपाल राम गहमरी का है। जासूस उपन्यासों को लिखने की परंपरा गोपाल राम गहमरी ने की है। अधखिला फूल में सामाजिक कुरीतियों पर व्यंग्य किया है, सही है। सरकटी लाश पढ़कर आए हैं अभी आप लोग, सेवेंटी सेवन का करेक्ट आंसर बताइएगा, सरकटी लाश जो है किसका है, इससे आपका रिवीजन हो जाएगा। सेवेंटी एट नंबर प्रश्न आपका फिर से पूछा गया है कि असत्य कथन का चयन करें। तो हिंदी में मुंशी प्रेमचंद जी का प्रथम उपन्यास सेवा सदन है, देखिए यहाँ पे दिया गया है, सही है। सेवा सदन का प्रकाशन उन्नीस सौ अठारह में हुआ है। अभी हम जब देखेंगे कि आधुनिक साहित्यकार के जीवन की समस्याएं प्रस्तुत करने वाला उपन्यासकार उपन्यास मंगलसूत्र है, सही है। मंगलसूत्र मुंशी जी का अंतिम पूर्ण उपन्यास है, तो ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि गोदान 1936 पूर्ण उपन्यास है, मंगलसूत्र अधूरा उपन्यास है प्रेमचंद जी का, इसलिए डी असत्य हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, असत्य कथन को चुने, तो असत्य कथन हमें चुनना है यहाँ पे। आ, कैसे चुनेंगे देखिए, मुंशी प्रेमचंद आदर्शोन्मुखी लेखक थे, सही है। उन्होंने समस्याओं का चित्रण ईमानदारी से किया, सही है। उन्होंने समाज के प्रत्येक वर्ग की समस्या को उठाया, सही है। लेकिन डी विसर्जन उनका रोचक उपन्यास है, तो हमने विसर्जन नाम से उनका कोई भी उपन्यास नहीं पढ़ा है मित्रों। जो प्रताप नारायण मिश्रा हैं इनका है विसर्जन, ठीक है। अस्सी नंबर प्रश्न फिर से हमारा मैच करने के लिए आ गया है, तो हम डायरेक्ट मैच करेंगे। माँ जो है उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था, विशंबर नाथ कौशिक का है। विदा प्रताप नारायण मिश्र का है, सेवा सदन मुंशी प्रेमचंद का है, मूक तपस्वी कुमारी कंचन लता सबरवाल का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 81 नंबर आप देखेंगे प्रश्न इक्यासी हमारा जो है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है कि यहाँ पे कौन से कथन सही है, तो आप देखेंगे, इसको नोट कर लीजिएगा। गुरुदत्त ने अपने उपन्यासों में भारतीयों के आदर्शों और राष्ट्रीय जीवन की विभिन्न समस्याओं का चित्रण किया है, सही है। जो लोग पूरी क्लास सुन लेंगे, जो भागवत इसको सुन लेंगे तो उनके लिए आसान हो जाएगा उपन्यास, ठीक है। तो इस भागवत को ज़रूर सुन लीजिएगा आप लोग, क्योंकि आपके भविष्य को बना सकती है, है ना। देश की हत्या गुरुदत्त का प्रसिद्ध उपन्यास है, सही है। कली मुस्काई डॉक्टर सत्यप्रकाश सेंगर का लिखा उपन्यास है। सेंगर जी ने यथार्थ की बुराइयों को दूर करने के लिए व्यंग्य का सहारा लिया है, सभी सही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, गुरुदत्त ने, गुरुदत्त जो थे उन्होंने अपने उपन्यासों में भारतीयता के आदर्शों और राष्ट्रीय जीवन की विभिन्न समस्याओं का चित्रण किया है।
देश की हत्या गुरुदत्त का प्रसिद्ध उपन्यास है। पूछ दिया जाए कि देश की हत्या किसका उपन्यास है या इनमें से किसका नहीं है, है ना। कली मुस्काई डॉक्टर सत्यप्रकाश सिंगर का लिखा उपन्यास है। संगर जी ने यथार्थ की बुराइयों को दूर करने के लिए व्यंग्य का सहारा लिया है, तो ये सभी सही हो जाएगा। जिनको भी उपन्यास पढ़ना है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये उपन्यास से संबंधित पूरा वीडियो आपको मिल रहा है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आंचलिक उपन्यासों से संबंधित कि आंचलिक उपन्यास का उद्देश्य अंचल विशेष की कथा प्रस्तुत करना, मतलब किसी एक क्षेत्र को लेना, जैसे मेरीगंज को लिया है फणीश्वरनाथ रेणु ने, वैसे ही आंचलिक उपन्यासों को लिखे जाने की परंपरा स्वतंत्रता के पश्चात शुरू हुई थी, सही है। मैला आंचल एक आंचलिक उपन्यास है, सही है। परती परिकथा रेणु जी का उपन्यास है, बिल्कुल सही है। तो डी ऑप्शन मतलब सभी कथन सही हो जाएंगे। 83 नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक आंचलिक उपन्यास है, नहीं है, नहीं है पूछा गया है। तो सागर लहरें और मनुष्य, ये भी आंचलिक है, 1956 में प्रकाशित हुआ है। उन्नीस सौ बावन में बलचनामा जो प्रस्तुत लिखा गया है वो भी आंचलिक उपन्यास है। कब तक पुकारूं उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ है, ये भी आपका आंचलिक उपन्यास है। मंजिल से दूर आंचलिक उपन्यास नहीं है। फिर आया है एट्टी फोर नंबर प्रश्न आपका कि आधा गांव, आधा गांव जो है उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित हुआ था, राही मासूम रजा का है। और उसके बाद में पानी के प्राचीर रामदरस मिश्र का है, रथ के पहिए हिमांशु श्रीवास्तव का है और अलग अलग बेतरणी से प्रसाद सिंह का है। तो आपका इस तरीके से करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आपका मैच करने के लिए प्रश्न है कि अपराजिता है, फाल्गुन के दिन चार, दिल्ली का व्यभिचार, निरुपमा। तो निरुपमा किसका है? ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है, 1936 में प्रकाशित हुआ था। तो यहाँ पे देखिए, इसमें आप देखेंगे कि अपराजिता, सॉरी यहाँ पे आप देखेंगे डी का चार, देखिए हाँ बी का हो जाएगा फागुन के दिन चार जो है वो हो जाएगा पांडे बेचन शर्मा उग्र का, ठीक है। और दिल्ली का व्यभिचार जो है ये आपका हो जाएगा आचार्य चतुरसेन शास्त्री का। अपराजिता ऋषभ चरण का है, निरुपमा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है, आप सभी को पता होगा ये इनका निरुपमा है, ठीक है। चलिए अप्सरा देखेंगे उपन्यास है किसका है, तो ये 1931 में निराला जी का प्रकाशित हुआ था। यहाँ पे आप देखेंगे कौन सा सितारों का खेल, इंसान, महाकाल, सुनीता। तो सुनीता किसका है? जैनेन्द्र का है। महाकाल किसका है? उन्नीस सौ सैंतालीस में पढ़ा था हमने। महाकाल अमृतलाल नागर का, इंसान उपेंद्र नाथ का है, सितारों का खेल यज्ञ सॉरी यज्ञदत्त शर्मा का है, ठीक है। सॉरी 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 सितारों का खेल हाँ बिल्कुल सही, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एट्टी एट नंबर श्रीकांत निम्नलिखित में से किस उपन्यास का पात्र है? बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछ दिया गया है, पात्र पूछ दिया गया है। तो श्रीकांत सुनीता उन्नीस सौ चौंतीस में प्रकाशित हुआ था। एट्टी नाइन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस एक उपन्यास में यौन प्रवृत्तियों का चित्रण किया गया है? वो है अपना, अपने अपने अजनबी, जो अज्ञेय जी का है, क्योंकि मनोविश्लेषणवादी है इसलिए इसी में चर्चा की गई। नब्बे नंबर प्रश्न देखेंगे आप लोग, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रगतिवादी परंपरा का उपन्यास है? तो प्रगतिवादी परंपरा का उपन्यासकार जो है वो है यशपाल। इक्यानवे नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि अजय की डायरी, अजय की डायरी देवराज की असत्य कथन छांटना है। और उसके बाद में पत्थर पानी यादव चंद्र जैन का है, चांदनी के खंडहर, ठीक है, चांदनी का खंडहर ये गोपाल राम गहमरी का नहीं है, गिरधर गोपाल का है और दादा कॉमरेड यशपाल का है। असत्य कथन देखना है, इसमें असत्य कथन को चुने तो बारह घंटे यशपाल का है, सही है। नए पौध और काले कारनामे मशाल भैरव प्रसाद मिश्र गुप्त का है, सही है। काले कारनामे निराला का है, नई पौध अज्ञेय का नहीं है। तिरानवे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, मित्रों मरजानी कृष्णा सोबती का है, उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित हुआ है। कल्याणी उनतालीस में जैनेन्द्र का है, खिलाफोल उन्नीस सौ सात, हरिओम का है, भाग्यवती अठारह सौ सतहत्तर, ये ठाकुर जगमोहन, यहाँ पे असत्य पूछा गया है तो ये भाग्यवती किसका है बताइए? श्रद्धा राम का है ना, श्रद्धा राम फुलडेरी का भाग्यवती, यहाँ पे ठाकुर जगमोहन सिंह दिया है, गलत है। असत्य कथन फिर से छांटना है हमें यहाँ पे कि कर्मभूमि प्रेमचंद का है, भिखारणी विशंभरनाथ कौशिक का है, प्रणयनी परिणय किशोरीलाल गोस्वामी का, परीक्षा गुरु बालकृष्ण भट्ट का। भाई कहाँ है बालकृष्ण भट्ट का परीक्षा गुरु? यही गलत है, इतना आसान सा। पचानवे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, फिर से हमें असत्य को छांटना है। अंधेरे के जुगनू अमृतलाल नागर, क्षमा प्रभाकर माचवे, आपका वंटी मन्नू भंडारी, वेदिन निर्मल वर्मा। तो यहाँ पे अंधेरे के जुगनू जो है अमृतलाल नागर का नहीं है, किसका है एक बार सर्च करिएगा, आप लोग खुद पढ़िएगा थोड़ा सा, ठीक है। कोई भी जहाँ पे उपन्यास दिया है, चाहे आपका डॉक्टर नगेंद्र का इतिहास हो या फिर आप सरस्वती पांडे में भी पढ़ सकते हैं उपन्यास को, ठीक है। एक बार ज़रूर से ज़रूर इस क्लास को देखकर उसके बाद आप एक बार पूरा रिवीजन जरूर करेंगे सरस्वती पांडे से या फिर डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास से। हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार भारतेंदु हरिश्चंद्र का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो पूर्ण प्रकाश और चंद्रप्रभा। चलिए, इनमें से कौन सा उपन्यास द्विवेदी युग में लिखा गया है? तो अधखिला फूल जो है भाई ये द्विवेदी युग का है, क्योंकि रचनाकार द्विवेदी युग के थे। अंधेर नगरी नाटक है, लज्जा नहीं, सरकटी लाश नहीं। अट्ठानवे नंबर प्रश्न है हमारा, मैंने आपको बताया था विश्वास की वेदी पर, तो दो बार वी भी आ रहा है, तो ये प्रताप नारायण श्रीवास्तव हैं।
निन्यानवे नंबर प्रश्न हमारा जो है वो है अंतिम आकांक्षा उपन्यास के लेखक कौन है? तो सियाराम शरण गुप्त हैं। और आज का अंतिम प्रश्न जो हमारा है उपन्यास का वो है न हन्यते उपन्यास के लेखिका कौन है? तो वो है मैत्रेयी देवी। ठीक है, तो आशा करती हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी टाइप से नेक्स्ट जो हमारी क्लास आएगी वो आने वाली है हिंदी काव्य शास्त्र से। ठीक है, हिंदी काव्य शास्त्र नहीं, इससे पहले हम लाएंगे आपके लिए पाश्चात्य काव्य शास्त्र। ठीक है, पाश्चात्य काव्य शास्त्र के प्रश्न लाने वाली हूँ। उसके बाद में हम भारतीय काव्य शास्त्र लेकर आएंगे। ठीक है, तो आप लोग जो है कंटिन्यू विजिट करिए। और हाँ, टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है ज्वाइन कर लीजिए। फ्री टेलीग्राम चैनल अलग है और पेड वाला अलग है। जो लोग पेड कोर्स को ज्वाइन करते हैं उनको पेड वाले में ज्वाइन कर दिया जाता है जहाँ पे क्विज होती है। ठीक है, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़रूर कांटेक्ट करें अपनी बेहतर तैयारी और निश्चित सफलता के लिए। ओके, आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। All the best.